हेलो फ्रेंड्स, मैं रंजीत GS AAJTAK में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, bpsc post detail के अंतर्गत आज मैं आप लोग को अवर निर्वाचन पदाधिकारी के बारे में बताऊंगा। अवर निर्वाचन पदाधिकारी के बारे में आप लोग का काफ़ी डिमांड था कि सर अवर निर्वाचन पदाधिकारी के पूरे डिटेल बताइए, posting facilities, salary, work profile और Promotion के बारे में। तो आज मैं ये वीडियो आप लोग के डिमांड पर ही लाया हूँ। आज मैं इस वीडियो में बातें करूँगा अवर निरीक्षक सॉरी अवर निर्वाचन पदाधिकारी मतलब सब इलेक्ट्र इलेक्टोरल ऑफिसर का पोस्टिंग कहाँ होता है, फैसिलिटीज़ क्या क्या मिलती है, सैलरी कितनी मिलती है, उनको क्या काम करना होता है और उनका Promotion का क्या स्कोप है। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। दोस्तों, हम लोग बात करते हैं अवर निर्वाचन पदाधिकारी, ठीक है। अवर निर्वाचन पदाधिकारी की बात कर रहे हैं तो अवर निर्वाचन पदाधिकारी की नियुक्ति जो होती है वो जिला या अनुमंडल स्तर पर होती है, ठीक है, जिला या अनुमंडल स्तर पर होती है। मतलब आप योगदान देते हैं निर्वाचन, बिहार राज्य के जो निर्वाचन विभाग होता है इसके अंतर्गत आप योगदान देते हैं और आपकी नियुक्ति जिला या अनुमंडल, ऐसा इसलिए लिखा गया है कि बहुत सारे ज़िले अभी भी हैं जहां पे अनुमंडल का गठन नहीं हुआ है, लेकिन ये मुख्य रूप से अनुमंडलीय पद है, ठीक है। अवर निर्वाचन पदाधिकारी का जो पद है वो मुख्य रूप से अनुमंडलीय पद है और अनुमंडल स्तर पर आपकी नियुक्ति होती है सब निर्वाचन sub electoral officer के रूप में, मतलब अवर निर्वाचक पदाधिकारी के रूप में। तो आपको फैसिलिटीज़ क्या मिलेगी? आवास की सुविधा मिलेगी, बिजली बिल और फ़ोन बिल ये सरकार देंगे और साथ साथ समय समय पर बिहार सरकार के द्वारा जो भी सुविधाएं प्रदान की जाती है वो सभी सुविधाएं आपको समय समय पर मिलता रहेगा। अब हम लोग बात कर लेते हैं इनके कार्य की। तो अवर निर्वाचन पदाधिकारी जो है वो लेवल नाइन का पद है। मैं सैलरी में आपको बताऊंगा कि लेवल नाइन क्या होता है। लेवल नाइन के साथ यह एक अनुमंडलीय सेवा है, मतलब अनुमंडल स्तर पर आपकी नियुक्ति होती है। इसके तहत निर्वाचन से संबंधित जितने भी दायित्व होते हैं, जैसे मतदाता सूची तैयार करना, निर्वाचन कार्य, विधानसभा लोकसभा चुनावों के सफल संचालन में इनकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। कार्य वर्ष भर इनका चलता रहता है, चूँकि चूँकि जो है वो इपिक वगैरह इनको बनाना पड़ता है, मतलब मतदाता पहचान पत्र और मतदाता सूची को अद्यतन करना होता है, तो इनकी कार्य जो है वो सालों भर चलती रहती है। निर्वाचन संबंधी कार्यों में विशिष्ट रुचि रखने वाले अभ्यर्थियों के लिए या फिर वैसे अभ्यर्थी जो शांतिपूर्ण जॉब करना चाहते हैं उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण पद है अवर निर्वाचन पदाधिकारी, sub electoral officer, ये काफ़ी महत्वपूर्ण पद है। अगर जो शांतिपूर्ण जॉब करना चाहते हैं उनके लिए तो एक बहुत ही बेहतरीन पद है। इसमें किसी का कोई दबाव नहीं है, कहीं से किसी तरह का कोई मतलब आपको इधर उधर की बातें नहीं हैं, आप एकदम शांतिपूर्ण जॉब करेंगे किस बिना किसी दबाव के। अगर सैलरी की बात करें तो अवर अवर निर्वाचन पदाधिकारी का जो है उसको लेवल नाइन के अंतर्गत रखा गया है। इससे पहले अड़तालीस सौ ग्रेड पे में मतलब लेवल एट के अंतर्गत रखा गया था, लेकिन इस बार से उसे लेवल नाइन में रख दिया गया है। तो लेवल नाइन सातवें पे कमीशन के अनुसार है, मतलब इनकी बेसिक सैलरी जो है वो तिरपन हज़ार एक सौ होती है। छठे पे कमीशन के अनुसार ये चौवन सौ ग्रेड पे में आएंगे और इनको जो है बेसिक सैलरी के अलावा डी ए, एम ए और अदर अलाउंस मिलता है। डी ए मतलब डियरनेस अलाउंस, एम ए मतलब मेडिकल अलाउंस के अलावा जो भी बिहार सरकार और अलाउंस निर्धारित करती है वो सभी अलाउंस इनको मिलता है। तो अभी की बात करें तो लगभग पैंसठ हज़ार के आसपास में इनकी सैलरी बनती है। अभी के परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो लगभग पैंसठ हज़ार के आसपास में इनकी सैलरी बनती है। मतलब सैलरी के लिहाज से भी यह काफ़ी अच्छा पद माना जाता है, बहुत ही अच्छा पद है ये सैलरी के लिहाज से भी। अब हम Promotion की बात कर लें तो seo मतलब अवर निर्वाचन पदाधिकारी, ठीक है, या इन्फेरियो इलेक्टोरल ऑफिसर भी इनको कहा जाता है, ठीक है। तो इनका जो सब डिवीज़न स्तर पर होते हैं और इनका पहला Promotion होने के बाद वो एईओ बनते हैं, ठीक है, एडिशनल इलेक्टोरल ऑफिसर, ठीक है, उप निर्वाचन पदाधिकारी, ठीक है, उप निर्वाचन पदाधिकारी बनते हैं और इनकी नियुक्ति जिला स्तर पर होती है। फिर जब उनको एक Promotion होता है तो वो बनते हैं एडीओ, एडीईओ मतलब सहायक जिला निर्वाचन पदाधिकारी। और जिला निर्वाचन पदाधिकारी कौन होता है आप लोग जानते ही हैं, डीएम होता है जिला निर्वाचन पदाधिकारी। तो इनके जस्ट समकक्ष ये पद हो जाता है एडीईओ का और जिला में इनकी नियुक्ति होती है। इसके बाद इनका जो चौथा और इनका जो तीसरा होता है वो निर्वाचन विभाग में सेक्रेटरी के रूप में होता है। तो काफ़ी अच्छा Promotion का भी स्कोप है इसमें। तो आप Promotion के स्कोप से भी देखा जाए तो ये पद जो है काफ़ी बेहतर माना जाता है। दोस्तों हमें पूरी उम्मीद है कि आप निर्वाचन पदाधिकारी के सभी पहलुओं को अच्छी तरह समझ गए होंगे। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।